Hey guys, welcome back to my YouTube channel. ये है second video for CBSE chapter one of economics. अगर आपने फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन पे उसका लिंक आ रहा है, जाओ फर्स्ट वीडियो देखो और फिर यहाँ पर आना। तो पिछले वीडियो, वीडियो में हम लोग सीख लिए कि हाँ economics क्या होता है, माइक्रो मैक्रो क्या होता है और economics का बेसिक सबको जान लिया। इस वीडियो में हम लोग शुरू करते हैं कि पॉजिटिव और नॉर्मेटिव economics क्या क्या होता है। सबसे पहले ये वर्ड समझने का कोशिश करना होगा, पॉजिटिव एंड नॉर्मेटिव। पॉजिटिव मतलब एरो दे के लिखना, पॉजिटिव मतलब what, what is, what is, और नॉर्मेटिव मतलब भी ऐसे ही एरो दे के लिखो, what should be, what should be. Positive मतलब क्या हुआ भैया, क्या हालात है, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर क्या है, और नॉर्मेटिव मतलब क्या होना चाहिए था। एकदम सिंपल एग्जांपल बताते हैं। पॉजिटिव यहाँ पे ये मत समझना तुम लोग कि कुछ अच्छा बात हो रहा है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं कि कोई अच्छा कमेंट है तो वो पॉजिटिव है ना, वो कॉन्सेप्ट नहीं है। पॉजिटिव मतलब क्या है, फॉर एग्जाम्पल मम्मी पापा क्या बोलते हैं, हमारा बेटा नालायक है, तो वो एक पॉजिटिव economics है। फॉर एग्जाम्पल है, मतलब ये रिलेटिवली बता रहे हैं, ऐसा मतलब कुछ है नहीं, बट हम बता रहे हैं। पॉजिटिव economics मतलब कि हाँ मेरा बच्चा कैसा है, नालायक है। और नॉर्मेटिव economics मतलब शर्मा जी का बेटा को देखो वैसा होना चाहिए। समझ आ रहा है? इंडिया का इकोनॉमी कैसा है, अभी डाउन है। चाइना का इकोनॉमी देखो वैसा होना चाहिए। तो इंडिया का इकोनॉमी के बारे में बात कर रहे हैं, अभी कैसा है, वो पॉजिटिव economics. और कैसा होना चाहिए चाइना के जैसा, तो वो नॉर्मेटिव economics. क्लियर एकदम? चलो रीड करते हैं। Positive economics deals with economic issues related to past, present और फ्यूचर। ये ऐसे इकोनॉमिक सिचुएशन से डील करता है जिसमें फैक्ट्स और फिगर्स हो। एग्जाम्पल देख लो, नीचे है दो चार। पहला, इंडिपेंडेंस के टाइम पे पॉवर्टी जो था बहुत ज़्यादा था कंपैरेटिवली अभी को देखे तो। ऑब्वियसली जब इंडिपेंडेंट हुआ था, देश आज़ाद हुआ था, अगर तुम लोग के घर में कोई दादा दादी है जो इंडिपेंडेंस को देखे थे, हमारे देश को आज़ाद होते हुए देखे थे, तो पूछना क्या उस टाइम हमारा देश के पास इतना पैसा था? नहीं, ब्रिटिश हम लोग को लूट के चल गए थे, ठीक है। बट अभी का सिचुएशन इज़ मच बेटर। फिर 22% of population in India is absolutely poor. ऊपर वाला पास्ट से रिलेट कर कर अभी बता रहा था, और ये एकदम अभी का सिचुएशन बता रहा है कि अभी भी इंडिया में 22% ऑफ द पॉपुलेशन पुअर है। थर्ड वाला, if population in India continues to grow at existing rate, the percentage of population below poverty line will exceed 22% in the year 2020। ये बात हो रहा है कि अगर इसी तरीके से पॉपुलेशन बढ़ता रहा तो ये 22% का जो सीमा रेखा है पॉवर्टी वाला, गरीबों का, वो और भी बढ़ जाएगा, ठीक है, ओके।
नेक्स्ट पेज में जितना ऑब्जर्वेशन है जो हम लोग पिछले पेज में किए हैं, सब क्या बतला रहा है भैया? या तो पास्ट के बारे में बता रहा है, या तो वर्तमान प्रेजेंट के बारे में बता रहा है, या तो फ्यूचर के बारे में बता रहा है। तो पॉजिटिव इकोनॉमिक्स क्या हुआ? What was या फिर what is या फिर what would be, क्या था, क्या है या क्या होगा। और नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स क्या होना चाहिए, देखते हैं उसके बारे में भी। उससे पहले पॉजिटिव स्टेटमेंट का कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स अपन देखेंगे। पहला, ये स्टेटमेंट हाईलाइट करता है nature and extent of economics. क्या? Nature and extent of economics, ठीक है, यानी कि किस नेचर का इकोनॉमिक का हम लोग का प्रॉब्लम है, क्या नेचर है। पुराना प्रॉब्लम है तो क्या बोलेंगे? पास्ट नेचर का है। अभी एकदम तुरंत का प्रेजेंट का प्रॉब्लम है तो प्रेजेंट नेचर का है। और अगर बोले फ्यूचर का प्रॉब्लम है तो फ्यूचर नेचर का है। ओके, सेकंड, ये जो है स्टेटमेंट क्या ऐसे ही मतलब हवा में बोलता है? नहीं भैया, रिसर्च होता है, फैक्ट और फिगर देकर ही होता है। पॉजिटिव इकोनॉमिक्स में फैक्ट एंड फिगर होता है, चाहे वो पास्ट का हो, चाहे वो प्रेजेंट का हो, चाहे वो फ्यूचर का हो। थर्ड, ये वेरीफिएबल ट्रूथ है, मतलब अगर हम बोलें तो मेरे पास प्रूफ होगा, तुम लोग अगर वेरीफाई करेगा उस फैक्टर को तो तुम लोग को आंसर मिलेगा हाँ ये तो सही है। फॉर एग्जाम्पल बाईस परसेंट पॉवर्टी रेट कहाँ से पता चला भैया? आप अपने से बोल रहे हैं, हम बोले बुक में लिखा है। बुक को कहाँ से पता चला? गवर्नमेंट रिसर्च करता है, वो अपने वेबसाइट पे डाल के रखा है, वहाँ से वो लोग लिया है। हम फिर भी नहीं मान रहे, जाओ वेरीफाई कर लो, जाओ खुद घर घर जाके रिसर्च करो, पता चल जाएगा। तो ये वेरीफिएबल ट्रूथ होता है पॉजिटिव इकोनॉमिक्स, ऐसे हवा वाला बात नहीं होता है। और चौथा, statement do not reflect any value judgement और ओपिनियन। ऐसा कुछ नहीं है कि यार कोई जजमेंट दे रहा है कि यार गरीब है, ओ माई गॉड बुरा लग रहा है, ऐसा कुछ नहीं, कोई जजमेंट नहीं, बताएगा फैक्ट, ठीक है, कि हाँ ये देश में इतना परसेंट लोग गरीब है, कोई इमोशन नहीं, कोई जजमेंट नहीं। पॉजिटिव इकोनॉमिक्स क्या भैया? फैक्ट एंड फिगर के ऊपर होता है, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर से रिलेटेड। वेरीफिएबल होता है, यानी कि फ्यूचर में हम लोग अगर चाहें तो उसको वेरीफाई कर सकते हैं कि क्या सही है, लाओ हम चेक करेंगे। और लास्ट कि जो जजमेंट होता है, जो ओपिनियन होता है, वो इस इकोनॉमिक्स में हम लोग को नहीं देना, अपना राय नहीं देना। अभी एक क्वेश्चन लिखा है, क्या बोलता है, इसको टिक करो। It is important to note that positive statement are not necessarily the statement of truth. ये ज़रूरी नहीं है कि वो स्टेटमेंट ऑफ ट्रूथ हो। हो सकता है कि कोई रिसर्च हुआ, वो रिसर्च के अकॉर्डिंग ये पता चला कि इंडिया के 10% ऑफ लोग इलिटरेट हैं, उनको ए बी सी डी भी पढ़ने नहीं आता है। ये रिसर्च हुआ था। अब ये ज़रूरी नहीं है कि ये सच हो, अरे बहुत जन को वो लोग नहीं रिसर्च में लिया होगा, बहुत गांव वो नहीं गया होगा, तो वो सच है ऐसा हम नहीं बोल रहे हैं, बट हाँ वो रिसर्च जो लोग किया है उस हिसाब से ये बात सच है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये सच है कि सूरज जो है वो ईस्ट से उगता है, इसको कोई झुटला नहीं सकता है, बट ये बात बोलना कि इंडिया में 10% ही लोग लिटरेट इलिटरेट हैं, ये गलत होगा। क्यों? क्योंकि आप जो रिसर्च किए हैं, आप कुछ अल-, आ-, आप मानिए झारखंड में ज़्यादा रिसर्च किए हैं और दिल्ली में कम किए हैं, जब आप दिल्ली में ज़्यादा करेंगे तो कोई और रेट आएगा, तो वो आपका रिसर्च के हिसाब से सही है, लेकिन वो सच नहीं है, वो सही है आपके रिसर्च के हिसाब से। यहाँ पे देखो एक जन बोला कि 100 करोड़ पॉपुलेशन है, एक जन बोला कि 121 करोड़ पॉपुलेशन है, दोनों अपने अपने जगह पे सही है, दोनों के पास कोई ना कोई प्रूफ होगा, ठीक है, दोनों के पास कोई ना कोई प्रूफ होगा, दोनों सही है, दोनों पॉजिटिव economics है। लेकिन सच क्या है कि हाँ पॉपुलेशन 133 करोड़ है इंडिया का, वो ट्रुथ है, ठीक है, बट दोनों का बात सही है उनके अकॉर्डिंग, उनका जो रिसर्च है उसके हिसाब से वो लोग सच बोल रहे हैं। ओके भैया, पॉजिटिव economics एकदम क्लियर, एक बार हम रिपीट कर दे रहे तुम लोग के सामने। पहला बात क्या बोला भैया, वेरीफिएबल ट्रूथ होता है किसका, पास्ट प्रेजेंट और फ्यूचर का, ठीक है, ये दो बात याद रखना है। तीसरा बात, कोई अपना जजमेंट देना है क्या? नहीं, that's it, ठीक है। फैक्ट फिगर होता है, हाँ होता है। अब आते हैं नॉर्मेटिव economics पे। नॉर्मेटिव economics मतलब यहाँ पे तुम्हारा ओपिनियन मांग रहा है। डिफरेंस देखो, ऊपर में ओपिनियन मांगा था, तुम्हारा राय मांगा था कि भाई क्या पॉवर्टी है, क्यों है, कैसे, क्या करना है, नहीं। नॉर्मेटिव में बोलता है चल अपना राय दे, अपना ओपिनियन दे, क्या होना चाहिए बता। फॉर एग्जाम्पल सब कंप्लेन करता है कि यार ये ऐसा इंडिया, ऐसा इंडिया का जीडीपी गिर रहा है, इंडिया का ये हो रहा है, इंडिया का वो हो रहा है। तो वो लोग क्या कर रहे हैं, वो लोग इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स बता रहा है फैक्ट एंड फिगर्स के साथ, पॉजिटिव economics, ठीक है। अभी तुम क्या बोलोगे, अरे तुम ही बता क्या होना चाहिए, कैसा, किस देश के टाइप का हम लोग को बनना है, क्या करना चाहिए कि बेटर हो, क्या होना चाहिए, what ought to be, what ought to be, क्या होना चाहिए, ठीक है। ऊपर में हिंदी में लिख लो क्या होना चाहिए। अभी <clears throat> अलग इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स का अलग-अलग सोल्यूशन था इकोनॉमिक प्रॉब्लम को लेके, अलग-अलग डेफिनेशन था, लेकिन सब अपना ओपिनियन दिया। फॉर एग्जाम्पल गवर्नमेंट का ना कुछ, अ, एक स्कीम आया था जिसको वो लोग बोलते थे मनरेगा, ये M G N R E G A है, तो इसमें जी जो है वो साइलेंट है सेकंड वाला, तो क्या रीड करते हैं, MNREGA, full form Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act. Guys this is a very important act, तुम लोग को याद रखना है। कैसे याद होगा, सिंपली मनरेगा, Mahatma Gandhi national rural employment, यानी कि जो गांव देहात में लोग रहते हैं उनको नौकरी दिलवाना, रूरल एम्प्लॉयमेंट, रूरल मतलब गांव देहात, एम्प्लॉयमेंट मतलब नौकरी। तो Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act की गारंटी दे रहे वो लोग को हम लोग नौकरी दिलाएंगे। ये लोग क्या दिलवा चुका है? नहीं, ये लोग बोला एक दिन नौकरी का जो प्रॉब्लम है वो अंत करेंगे, ये होना चाहिए, तो उस तहत ये एक्ट बना था, ठीक है। इसमें क्या कि भाई जो लोग, अ, के पास नौकरी वोकरी नहीं है वो लोग को थोड़ा बहुत पैसा का मदद करते हैं और वो लोग को नया नया स्किल सिखाते हैं। तो मनरेगा का ये था। अभी ये क्या कर रहा है, हम लोग जो टैक्स दे रहे हैं, हम लोग हर साल टैक्स देते हैं, इनकम टैक्स, जीएसटी वगैरह, ठीक है। तो वो लोग क्या बोला कि हम लोग जो लोग टैक्स दे रहा है पब्लिक, उसी से मदद कर देते हैं ये लोग का, ठीक है। तो किसी का ओपिनियन होगा कि नहीं हम लोग का पैसा से मदद नहीं करना है, रोको, वो लोग काम नहीं कर रहा, वो लोग का गलती। तो ये ओपिनियन है। MNREGA should not be pursued unless it ensures asset creation in the economy. अगर मनरेगा के कारण देश का भला नहीं हो रहा है, देश में कोई नया एसेट, कोई नया, अ, ऐसा चीज़ नहीं आ रहा है जिसके कारण हम लोग का देश का वैल्यू बढ़े, मत यूज़ करो। ये ओपिनियन है, ऐसा कुछ हो नहीं रहा, ये लोगों का ओपिनियन है। किसी का ओपिनियन था नोटबंदी होना चाहिए, किसी का ओपिनियन था नहीं होना चाहिए, तो ये ओपिनियन है। यहाँ पे तो वेरीफाई हो गया, ट्रूथ पता चलने का बात ही नहीं है। They are not variable, verifiable truth. Verifiable मतलब कि पता करवाओ सच है। अरे भाई यहाँ तो हम अपना राय दे रहे हैं, हो सकता है मेरा राय गलत हो, हो सकता है मेरा राय सही हो, तो ऐसा कुछ नहीं है कि ये वेरीफिएबल ट्रुथ है। अभी जैसे ऊपर कैरेक्टरिस्टिक पढ़े अपन पॉजिटिव का, वैसे ही नॉर्मेटिव का पढ़ते हैं। पहला, इसमें जजमेंट होता है। दूसरा, यहाँ ये जो होता है ना, इसके कारण कंट्रोवर्सी और डिबेट होता है। अभी न्यूज़ में देखते हैं ना, चार पांच आदमी मिलकर लड़ रहा है, ये हो रहा है, ये हो रहा है, चिल्ला रहा है इधर उधर से, तो वो लोग क्या कर रहा है, वो लोग डिबेट कर रहा है। क्या कर रहा है, बहस कर रहा है। किस पे, इकोनॉमी पे। तो क्या वो लोग जैसा बोल रहा है वैसा होते ही जा रहा है? नहीं भैया, अपना अपना ओपिनियन दे रहा है। वो लोग नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स का बात कर रहा है। थर्ड, यहाँ पे ओपिनियन होता है, अपना अपना राय होता है, नॉट वेरीफिएबल ट्रूथ, इंपॉर्टेंट। ऊपर में क्या था भैया, पॉजिटिव इकोनॉमी वेरीफिएबल ट्रूथ होता है, यहाँ पे क्या नॉर्मेटिव इकोनॉमी वेरीफिएबल ट्रूथ नहीं होता है, ठीक है। और ये क्या बोलता है, व्हाट ऑट टू बी, क्या होना चाहिए। फिर एक क्वेश्चन दिया, क्वेश्चन मतलब वार्निंग। क्या बोल रहा है भैया, बोलता है what ought to be is just an opinion of an individual, अगला का राय है, ठीक है। जैसे कि, अ, देश आज़ाद होने के बाद बहुत से इकोनॉमिस्ट्स बोले कि ये जो पब्लिक सेक्टर है ना उसको प्रायोरिटी दो, प्राइवेट को ज़्यादा मत प्रायोरिटी दो। फिर जब नया इकोनॉमिक पॉलिसी आया तो उसमें क्या बोला गया, अरे प्राइवेट को दो, वो लोग क्वालिटी प्रोडक्ट दे रहे हैं। तो सबका अपना अपना राय है, कुछ राय को लिया जाता है, कुछ को भाव नहीं दिया जाता है, ठीक है। ओके, अगेन डिफ्रेंसिएशन हम पहले ही बता चुके हैं, डिफ्रेंसिएशन के ऊपर क्वेश्चन आएगा आएगा आएगा, तो डिफ्रेंसिएशन अच्छे से करना है। और डिफ्रेंसिएशन जब कर लेते हैं ना अपन, तो बहुत हद तक अपन का वो पूरा टॉपिक हो जाता है। अभी तुम लोग अपने डिफरेंस बताएगा। पॉजिटिव में बताओ क्या होता है भैया? उसमें पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर का बात होता है। नॉर्मेटिव में भैया उसमें ओपिनियन माँगता है कि तुम्हारा क्या राय है, ये इकोनॉमी प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या होगा। इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्या होता है भैया? देश का जो पैसा रिलेटेड समस्या है उसका सोल्यूशन क्या होगा। सेकंड, पॉजिटिव इकोनॉमिक्स में क्या बोलता है? What was, what is, what would be, past present future का बात कर रहा है। नॉर्मेटिव में क्या होना चाहिए, what ought to be. Third, positive economics क्या सच होता है? भैया सच भी हो सकता है, झूठ भी हो सकता है, लेकिन ये वेरीफिएबल ट्रूथ होता है कि कल को आप चाहो तो वेरीफाई कर लो। जैसे कुछ लोग बोला कि इंडिया का पॉपुलेशन चाइना से ज़्यादा है, सॉरी चाइना का पॉपुलेशन इंडिया से ज़्यादा है, तो ये सच है, तुम पता करके देख लो, चाइना का पॉपुलेशन इंडिया से ज़्यादा है। अगर उल्टा बोल दे तो वो झूठ है, तुम वेरीफाई करके देख लो, ठीक है। और नॉर्मेटिव यानी कि ये ट्रू फॉल्स तो बोल ही नहीं सकते, अरे भाई अब आगे वाला अपना राय दे रहा है तो इसको सीरियसली मत लो, ट्रू फॉल्स नहीं है कि सच है कि झूठ, बस उसका बात सुनो, वो क्या बोलना चाहता है, क्या ओपिनियन है उसका, ठीक है। जैसे कोई बोलता है ओल्ड एज पेंशन स्टॉप हो जाना चाहिए, तो वो हुआ नहीं है, वो उसका राय है। कोई बोलता है कि लड़कियों को काम नहीं करना चाहिए, अरे वो अगला का राय है, ऐसा थोड़ी हो जाएगा उसके बोलने से, ठीक है। नंबर फोर, क्या पॉजिटिव इकोनॉमिक्स में फैक्ट एंड फिगर होता है? हाँ। क्या नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स में फैक्ट्स एंड फिगर होता है? नहीं। पॉजिटिव में जो फैक्ट और फिगर है, क्या हम जाएँगे रोड पर और पता करेंगे तो मेरा भी वही आएगा? हाँ। और नॉर्मेटिव में तो खाली ओपिनियन है। और पांचवा, पॉजिटिव में जजमेंट नहीं होता है, वैल्यू जजमेंट नहीं होता है, नॉर्मेटिव में वैल्यू जजमेंट होता है। सिंपल, एकदम बच्चा जैसा बात था। ओके, फिर आते हैं अगले पेज में, इकोनॉमी है क्या? देखो, जो लोग हैं वो लोग अलग-अलग सेक्टर में अलग-अलग काम करके अपना ज़िंदगी चला रहे हैं। कुछ बिजनेस कर रहा है, कुछ सर्विस कर रहा है, कुछ फैक्ट्री में काम कर रहा है, सबका अपना अपना काम है। कुछ को, कोई टीचर है, कोई डॉक्टर है, कोई सीए है, कोई इंजीनियर है, कोई फार्मर है, कोई सर्वेंट है, कोई पियून है, सब कोई काम कर रहा है, सब कोई पैसा कमा रहा है और वही पैसा से सब कोई बाहर जाके प्रोडक्ट खरीद रहा है, है कि नहीं? यही तो अपना इकोनॉमी है। सिंपल वर्ड में इकोनॉमी हाईलाइट करना, economy is a system by which people of an area earn their living. लोग अपना घर चला रहे हैं, वही सिस्टम को क्या नाम दे दिया? इकोनॉमिक्स। बात करते हैं nature and type of economy, ठीक है। तो क्या बोला यहाँ पे देखो, एक होता है एग्रीकल्चर इकोनॉमी। एग्रीकल्चर मतलब खेती बाड़ी, तो एक इकोनॉमी है जो पूरा पूरी खेती बाड़ी पे हम लोग का है कि नहीं। तुम लोग खुद सोचो, फार्मर्स जो होते हैं कितना मेहनत करते हैं, वो खाना जो सब्ज़ी होता है, जो वीट वगैरह होता है, वो सब उगाते हैं, उसी के कारण हम लोग खाना खा पा रहे हैं। तो वो एक इकोनॉमी है पूरा उनके ऊपर डिपेंडेंट इंडिया एग्रीकल्चर पे। एक है इंडस्ट्री पे। अभी तुम जो फ़ोन चला रहे हो वो कहीं से बन के आया होगा, कोई फैक्ट्री से, एक कंपनी होगा, लोग होंगे, मजदूर होगा, डिलीवरी हुआ तो फ्लिपकार्ट वगैरह से मंगाया होगा, तो वो एक इंडस्ट्री है पूरा। तो एक बोला एग्रीकल्चर इकोनॉमी होता है और एक इंडस्ट्री इकोनॉमी होता है। एक और होता है सर्विस सेक्टर, उसका बात अभी नहीं किया, ठीक है, ओके। तो बोलता है जब टाइप ऑफ इकोनॉमी देख रहे हैं तो वो किस पे डिपेंड करता है भैया? वो डिपेंड करता है degree of control of economics activities of the people. ये क्या है भैया इकोनॉमिक एक्टिविटीज़? कोई भी ऐसा एक्टिविटी, ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहे हैं, कोई भी ऐसा एक्टिविटी जो पैसा जनरेट करे वो इकोनॉमिक एक्टिविटी। एक शेफ होटल में खाना बना रहा है, उसको पैसा मिलेगा, इकोनॉमिक एक्टिविटी। तुम्हारी मॉम घर में खाना बना रही है, उनको पैसा मिलेगा? नहीं, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी, ठीक है। एक डॉक्टर मरीज का इलाज कर रहा है, पैसा मिलेगा? हाँ, इकोनॉमिक एक्टिविटी। एक डॉक्टर अपनी फैमिली मेम्बर का इलाज कर रहा है, पैसा मिलेगा? नहीं, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी, ठीक है। हम ट्यूशन पढ़ाते हैं, मेरा प्रॉपर अकाउंट्स का क्लासेस चलता है, सी ए सी एस सी में सबको पढ़ाते हैं, वहाँ से पैसा मिलता है, इकोनॉमिक एक्टिविटी। हम तुम लोग को इकोनॉमिक्स फ्री में पढ़ा रहे हैं, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। तो इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या है? जहाँ पे पैसा मिले, प्रोडक्शन, कंजम्पशन, इन्वेस्टमेंट, एक्सचेंज, चार चीज़ का बात हुआ यहाँ पे। अंडरलाइन करना, प्रोडक्शन मतलब सामान बनता है, है ना, प्रोड्यूस होता है, मैन्युफैक्चर होता है। मोबाइल है, फैक्ट्री में बन रहा है, प्रोडक्शन हो रहा है उसका। इनफैक्ट तुम जिस टेबल पे बैठे हो वो भी कहीं बना है, प्रोडक्शन हुआ। कंजम्पशन जो हम लोग यूज़ करते हैं, मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, कंजम्पशन हो रहा है, ठीक है। इन्वेस्टमेंट, जब पैसा मिला तो उसको इन्वेस्ट करते हैं। कभी सुना होगा शेयर मार्केट में पैसा लगा, क्या होता है पता है वहाँ पे? वहाँ तुम कुछ पैसा लेते हो, मानो सौ रुपया तुम शेयर मार्केट में लगाए, अब दो में से एक चीज़ होगा, या तो वो सौ रुपया का वैल्यू बढ़ेगा, सौ से डेढ़ सौ हो जाएगा अगला दिन, या फिर सौ से दाम गिर जाएगा। तो जब वो बढ़ गया तो मेरा इन्वेस्टमेंट अच्छा है कि यार सही जगह पैसा लगाए, मेरे को ज़्यादा मिलेगा। और अगर वो गिर गया तो अरे यार पैसा डूब गया, ऐसे बोलते हैं। तो क्या सौ का सौ डूब जाता है? नहीं, सौ है मानो नब्बे तक दाम गिरा उस शेयर का, तो वो एक अलग चीज़ है। बट इन्वेस्टमेंट क्या कि भैया कहीं पैसा लगाएं और उम्मीद कर रहे हैं कि वहाँ से हम लोग को रिटर्न में ज़्यादा मिलेगा। तो ये जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ है इसमें गवर्नमेंट का बहुत बड़ा रोल होता है। For example China, Russia, North Korea. China तुम लोग जानता है, इंडिया लड़ रहा है डेली। रशिया, पुतिन के बारे में तुम लोग सुना होगा। नॉर्थ कोरिया, वो जो मोटू है, क्या नाम है उसका, जिम किम जोंग उन, ठीक है। वहाँ पे ना गवर्नमेंट का कंट्रोल बहुत ज़्यादा है, तानाशाही चलता है, वही लोग डिसाइड करेगा क्या होगा नहीं होगा, ठीक है। तो जहाँ पे कंट्रोल गवर्नमेंट का ज़्यादा हो वो क्या वो कंट्रोल्ड economics, वो सेंट्रली प्लान्ड economics. क्या बोले हम? जहाँ पे गवर्नमेंट का कंट्रोल ज़्यादा हो, example Russia, China, North Korea, वो कंट्रोल्ड economics या फिर वो सेंट्रली प्लान्ड economics. दूसरा, जहाँ इकोनॉमी का गवर्नमेंट का कंट्रोल उतना ज़्यादा नहीं है, अपना जैसे मेरे को कंपनी खड़ा करना तो उतना ज़्यादा गवर्नमेंट का कंट्रोल नहीं है। अभी तेरे को नॉर्थ कोरिया में कंपनी खड़ा करना है तो परमिशन लेना होगा किम जोंग उन से। यहाँ नॉर्मल परमिशन है, उतना टफ नहीं है। तो जहाँ पे कम डिग्री ऑफ कंट्रोल हो, कंट्रोल गवर्नमेंट कम रखे economics पे, वो क्या होता है? फ्री economics. कि भाई तेरे को जो करना है तू करना, बस लॉ जो है लॉ के तहत कर। अब ये नहीं कि हम जो करने बोले तो तुम ड्रग्स बेच रहे हैं, नहीं, लॉ के अंदर कर। जैसे यूएसए, यूके, ये सब जगह पे फ्री economics है। और एक होता है मिक्स्ड इकोनॉमी, जैसे इंडिया में, इंडिया क्या है? इंडिया मिक्स्ड इकोनॉमी, यहाँ पे कंट्रोल बहुत ज़्यादा भी है और कम भी है। जैसे कि रूल्स एंड रेगुलेशंस टाइट है, बट ऐसा नहीं है कि तुमको करने ही नहीं देगा। अगर तुम रूल्स एंड रेगुलेशन के तहत कर रहा है तो करने देगा। तो इंडिया मिक्स्ड इकोनॉमी। एक होता है कंट्रोल्ड या फिर सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमी, वो क्या है? US, China, Russia, North Korea. एक होता है फ्री economics, जिसमें गवर्नमेंट ज़्यादा इंटरफेयर नहीं करता है, जिसको मार्केट economics भी बोलते हैं, वो क्या है? यूएसए एंड यूके। देखो फिर से डिफ्रेंसिएशन, डिफ्रेंसिएशन देखे खुश हो जाओ कि भैया डिफ्रेंसिएशन दिखा आ सकता है, टिक मार दो, ठीक है। क्या कंट्रोल्ड या फिर सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमी, एग्जाम्पल याद रखना, China, North Korea. North Korea क्या है? तानाशाही है, वो लोग जो बोलेगा वही होगा, जो उसका मालिक बोलेगा, जो वहाँ का प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर बोलेगा। वहाँ पे किंग होता है तो जो किंग बोलेगा, तो वहाँ पे क्या है? सेंट्रली प्लान्ड है इकोनॉमिक एक्टिविटी, यानी कि गवर्नमेंट के हाथ में पूरा पूरी। फ्री इकोनॉमी में किसके हाथ में होता है भैया? जो करना है कर अपने मन पे, जैसे कि यूएसए। और मिक्स्ड में दोनों मिक्सचर होता है, ठीक है। मतलब जो करना है करो, लेकिन रूल के तहत करो। यहाँ क्या बोला? Free to play in the market, तेरे को कंपनी बनाना है बनाना, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन रूल्स एंड रेगुलेशंस के अंदर में जो सरकार बनाया है। तीसरा, अ, दूसरा, इकोनॉमिक डिसीजन जब सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमी में होगा, जब कंट्रोल्ड इकोनॉमी में होगा, तो क्या होगा भैया? वो लोग ना वेलफेयर का पे ध्यान देगा। वो लोग क्या देखेगा कि मेरा देश का भला हो। अभी किम जोंग उन है, वो तो छोड़ो, वो एक्सेप्शन है, लेकिन कोई भी जैसे रशिया है, वो कोई भी डिसीजन लेगा, क्या सोच के लेगा कि भैया वहाँ पे रशिया के लोगों का भला हो। लेकिन अगर यही जो फ्री इकोनॉमी होता है जैसे यूएस, वहाँ पे क्या कि भाई प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा हो, प्रॉफिट पे फोकस होता है, किस पे? प्रॉफिट पे। और दूसरा इसमें मिक्स्ड इकोनॉमी में दोनों चीज़, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन भी कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो, और सोशल वेलफेयर भी है कि यार लोगों का भला भी हो। तो बेस्ट है इंडिया, दोनों चीज़ पे फोकस कर रहा है। तीसरा, कंज्यूमर सॉवरेन नहीं है, मतलब central authority decides what goods are to be produced for the people.
तुमको जो बनाना है वो मैटर नहीं करता ऐसे कंट्रीज़ में, जो गवर्नमेंट बोलेगा वही बनेगा। कंट्री सॉवरेन नहीं है, कंज्यूमर सॉवरेन नहीं है, उसका आज़ादी नहीं है। और यूएसए जैसे जगह में जहाँ पे फ्री इकोनॉमी है, कंज्यूमर को जो बनाना है बनाओ, जो खरीदना है खरीदो। और मिक्स्ड इकोनॉमी में, मिक्स्ड इकोनॉमी में भी कंज्यूमर सॉवरेन है, सिर्फ एक जगह नहीं होता है सॉवरेन, कहाँ? सेंट्रल प्लान्ड इकोनॉमी में। भैया आप एक वर्ड बार बार बोल रहे हो, सॉवरेन सॉवरेन, ये सॉवरेन सॉवरेन क्या है? देखो, जब किसी के हाथ में पावर हो ना तो कहते हैं कि उसके पास सॉवरेन है उसका। अभी जो सेंट्रली कंट्रोल्ड इकोनॉमी है, जहाँ पे नॉर्थ कोरिया में किम जोंग उन है, क्या वहाँ पे नॉर्मल पब्लिक के हाथ में पावर है? बिल्कुल नहीं। इनफैक्ट तुमको हम बताते हैं, वहाँ पे ऐसा रूल था कि अगर कोई भी, जब किम जोंग उन के दादाजी का डेथ हुआ था उसमें रोया नहीं तो उसको मार दिया जाएगा, सबको ज़बरदस्ती घर के बाहर बुला के रुलाया गया था। तो सोचो कितना कंट्रोल है वहाँ पे गवर्नमेंट का। तो क्या कंज्यूमर के हाथ में पावर है? नहीं, तो वो नॉट सोवरेन। अच्छा, इंडिया का कंज्यूमर का हाथ में पावर है? हाँ भैया है, तो वो सॉवरेन। इंडिया का कंज्यूमर, हाँ सॉवरेन। यूएसए का पब्लिक का हाथ में तो पूरा पावर है, पूरा सॉवरेन। ठीक है, अभी यहाँ पे एक बात हुआ, पीडीएस यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, उसका मतलब है कि पब्लिक देखता है गवर्नमेंट कि पब्लिक को एसेंशियल गुड्स अच्छा से मिल रहा हो सही दाम पे। ठीक है, ओके। चौथा, ज़्यादा से ज़्यादा रिसोर्सेज जो है वो कौन कंट्रोल करेगा भैया? सेंट्रली कंट्रोल्ड में गवर्नमेंट, फ्री इकोनॉमी में नॉर्मल पब्लिक, और मिक्स्ड में गवर्नमेंट और पब्लिक मिला के। प्राइस जो है वो मार्केट के हिसाब से सेट होगा, लेकिन गवर्नमेंट रूल्स वगैरह बैठाएगा कि प्राइस ज़्यादा ऊपर नीचे ना हो। लास्ट डिफरेंस, जो गवर्नमेंट, ये सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमी है, वहाँ पे इकोनॉमिक एक्टिविटी कौन संभालता है? सारा पब्लिक सेक्टर यानी कि सरकार। अच्छा, फ्री इकोनॉमी में प्राइवेट सेक्टर यानी कि जो अपना प्राइवेट कंपनीज होता है वो, और मिक्स्ड इकोनॉमी में दोनों, पब्लिक भी और प्राइवेट भी। तो ये डिफरेंस था तीनों कंट्रोल्ड इकोनॉमी का। अब आते हैं लास्ट, ये समरी है, तुम लोग देख लेना, सब हम पढ़ा चुके हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप ऑफ क्वेश्चन कर लेना, कोई भी दिक्कत होगा इंस्टा टेलीग्राम पे ग्रुप में मैसेज करना, टेलीग्राम में मेरा नंबर दिया हुआ उस पर मैसेज करना, तुमको जवाब वहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, प्लीज़ किसी भी डाउट में मत रहना, कोई भी डाउट हो feel free to ask. Okay, thank you.